हमारे देश में लोकतंत्र सर्वो परी है जिसका ये मतलब है कि जनता द्वारा लिया गया फैसला जिसमें जनता को वोट देने का अधिकार होता है और जनता जिसे सराखों पर विठाती है वही सत्ता में काबिज होता है लोकसभा चुनाव में जब बीजेपी की जीत होती है तो यही मीडिया के एक्जिट पोल्स पर लोकतंत्र क्या है ये बताया जाता है लेकिन जब विधान सभा चुनाव के एक्जिट पोल्स में आम आदमी पार्टी की जीत सुनिश्चित होती है तो यही गोधी मोधी भक्त तिल मिला उठते हैं पहले आप ये पूरा वीडियो देखिए हिंदुस्तान पाकिस्तान मुगलों का राज वापस आ जाएगा राम मंदिर धारा दिल्ली की जनता के लिए कोई माइने नहीं लखते हैं ना राम मंदिर से कोई मतलब है ना कश्मीर की धारा 370 से उसे कोई लेना देना है ना ही उसे देश के तूट जाने की कोई चिंता है दिल्ली वाले बस अपने में मस्त रहना चाहते हैं, वो ये चाहते हैं, डेश टूटे फुटे या ना टूटे, कुछ भी होता रहे, मेरा जीवन आराम से चलना चाहिए. दिल्ली की जनता अपने जीवन के संगर्ष में ही कूरी तरह से बिजी है, लिप्थ है, उसे बाकी के देश से कोई मतलब नहीं दिल्ली की जनता को बड़े राष्ट्रिय मुद्दों से कोई मतलब नहीं है, वो उनसे प्रभावित नहीं होती दिल्ली का चुनाव स्थानिय मुद्दों पर ही लड़ा गया है और दिल्ली वालों को भी स्थानिय मुद्दे ही पसंद आए और जनरता ने राश्ट्रिय मुद्दों और बीजेपी को नकार दिया जन expressions के लिए राजनीती की बातीं करने के लिए सारे मुद्धें बड़े अच्छे हैं लेकिन जब हम वोट डालेंगे तो वोट इस चीज़ पर डालेंगे कि मुष्ट में कौन कौन सी चीज कहां पर लगी हुई है जब हम वोट डालेंगे तो हमें ये देखना है कि सेल कहां पर लगी हुई है दिल्ली के लोग राष्टवाद और राष्टे मुद्धों पर राय तो बहुत बड़ी बड़ी रखते हैं लेकिन वोट डालने बाहर नहीं निकलते हैं यानि दिल्ली की जनता ने आज भी ये साफ कर दिया कि दिल्ली के लोग आलसी हैं वो अपना सारा पॉइंट ओफ यू जो देते हैं सब स्मार्ट फोन पर देना चाहते हैं सोशल मीडिया पर ये सारे लोग एक्सपर्ट हैं ये सारे लोग तो अगली बार ये ही चाहेंगे कि चुनाव भी सोशल मीडिया पर ही हो जाए क्योंकि उसके लिए इन्हें पोलिंग बूद तक जाने की जरूत नहीं पड़ेगी, इसलिए दिल्ली की जनता ने आज ये बता दिया कि वो सरफ अपने स्मार्ट फोन से चिपके रहते हैं वो डालने नहीं जाएंगे, बातें बड़ी-बड़ी करते रहें ये सुधीर चौधरी हैं, जो कि देश की जनता को गाली देते हैं, साथ ही लालची, गद्दार भी कहते हैं इनका कहना है कि देश की जनता को राश्ट्रिय मुद्दों से कोई लेना देना नहीं है और देश की जनता को सिर्फ मुफ्त खोरी से मतलब है ये बीजेपी की हार से इतने तिलमिला उठे कि देश की जनता को ही गालियां दे बैठे ब्यूरो रिपोर्ट नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसल दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करे, लाइक करे, कमेंट जरूर करे